दोस्तों, जब से लॉकडाउन हुआ है तब से हमारे बहुत सारे व्यूअर्स ने मुझे रिक्वेस्ट की है कि मैं एक ऐसा वीडियो बनाऊं जिसमें work from home कॉन्सेप्ट पर घर बैठे कुछ एक्स्ट्रा काम करते हुए extra income जनरेट करने की बात की गई हो। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से हम घर बैठे QR कोड बनाकर उसे ऑनलाइन सेल कर कर extra income जनरेट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, Q R code, quick response code जिसे भी हम कहते हैं, आपने शॉपिंग मॉल्स में, मार्केट में बहुत सारी जगह आपने इस तरह के कोड लगे हुए जरूर देखे होंगे। आज हम सीखेंगे कि किस तरीके से हम इन कोड्स को बना सकते हैं, कैसे उसे ऑनलाइन सेल कर सकते हैं और कैसे हम उससे पैसा कमा सकते हैं। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Knowledge Kingdom. चलिए दोस्तों, देखते हैं और सीखते हैं कि किस तरीके से हम QR कोड जनरेट कर सकते हैं और उसे बड़ी आसानी से ऑनलाइन सेल करके पैसा कमा सकते हैं। यदि हम सिंपली गूगल पे जाएं और यहाँ पे टाइप करें QR कोड और यहाँ पे सर्च ऑप्शन में जाएं तो आप देखेंगे कि इमेज में यहाँ ढेर सारे QR कोड आ रहे हैं। आज वो समय आ चुका है जब यदि आपको अपना वेबसाइट लिंक शेयर करना हो या अपना फ़ोन नंबर शेयर करना हो, चाहे अपना ईमेल एड्रेस किसी को शेयर करना हो या अपनी वेबसाइट का कोई लिंक उसे शेयर करना हो, किसी भी प्रकार की जो इन्फॉर्मेशन है उसे आप QR कोड में तब्दील करके उसे बड़ी आसानी से किसी भी शेयर कर सकते हैं। बस सामने वाले के पास होना चाहिए QR कोड स्कैनर, जिससे पूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो स्कैन करके आपको एक्सेस कर सकता है। तो बहुत शानदार इसका स्कोप है। आप बहुत सारे QR कोड बना सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट और ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जहां आप इन्हें सेल कर सकते हैं। यहाँ तक कि अमेरिकन और यूरोपियन कंट्रीज़ में तो इस ट्रेंड का बहुत बड़ा बोलबाला है और वहाँ पर मोस्ट ऑफ चीज़ें QR कोड के थ्रू ही ट्रांसफ़र की जाती है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि कैसे हम ये QR कोड बनाएंगे किसी भी यूआरएल से। तो इसके लिए सबसे पहले हम ले चलते हैं, मैं आपको लिए चलता हूँ एक ऐसी वेबसाइट पर जो इस चीज़ को बड़ी आसानी से करती है। मैं क्लिक करता हूँ Q R code monkey dot com पे। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो यू आर एल है वो यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। Q R code monkey dot com एक बहुत ही अच्छी ट्रस्टेड और फ्री वेबसाइट है। हंड्रेड परसेंट यहाँ लिखा हुआ आप देख सकते हैं the hundred percent free Q R code generator. तो आपको यदि QR कोड जनरेट करना है तो आप इस वेबसाइट पर आएँ और यहाँ आप देख रहे हैं, देखिए बहुत सारी कैटेगरीज यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। इसमें फर्स्ट कैटेगरी है यूआरएल। किसी भी वेबसाइट का यदि आपको QR कोड बनाना है तो आप यहाँ पर यूआरएल ऑप्शन पे जाएंगे। यदि आपको कोई पर्टिकुलर कोई टेक्स्ट है, आपको लगता है कि ये दस लाइनें, पंद्रह लाइनें, बीस लाइनें, मुझे इसका कोई QR कोड बनाना है तो आप यहाँ टेक्स्ट कर सकते हैं। ऐसे यहाँ पे बहुत सी कैटेगरीज है। ईमेल, आप किसी ईमेल जो एड्रेस है आप उसका QR कोड बना सकते हैं। फ़ोन नंबर जो है आपकी पूरी जो इन्फॉर्मेशन उसका बना सकते हैं। S M S, we card वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं। लोकेशन पर्टिकुलर एक बहुत अच्छा अपने आप में एक बहुत अच्छी फैसिलिटी है इस वेबसाइट पर, आप देख सकते हैं। फेसबुक लिंक है, चाहे ट्विटर लिंक है, यूट्यूब का जो लिंक है बहुत पॉपुलर है। आपको यदि अपने चैनल का कहीं आपको लिंक शेयर करना है तो आप इतना लंबा चौड़ा जो है आपका यूआरएल है उसको ना बनाते हुए आप सिर्फ QR कोड को आप किसी को भी शेयर कर सकते हैं और उसको स्कैन करके वो सामने वाला बंदा आपकी वेबसाइट पर, आपके लिंक पर आ सकता है, आपके पेज पे आ सकता है। तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन हमारे सामने यहाँ पे अवेलेबल है। चलिए मैं सब फर्स्ट ऑप्शन सबसे पहले जाता हूँ यूआरएल पर, और यूआरएल पे जाने के बाद अब आप ये देखिए यहाँ पर योर यूआरएल, तो जो भी वेबसाइट, जिस वेबसाइट का भी आप यहाँ पर QR कोड बनाना चाहते हैं आप उसका यहाँ पे लिंक दे सकते हैं। मैं यहाँ पे जाता हूँ, फिलहाल हमारी जो Knowledge Kingdom की ऑफिशियल वेबसाइट है मैं उस पर जाता हूँ और यहाँ से मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद में यहाँ मैं आने के बाद इसमें पेस्ट कर देता हूँ। ये आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ये जो लिंक है, यूआरएल है, वो यहाँ मैंने इसे पेस्ट कर दिया है। और अब आने के बाद में मैं इसमें नीचे आता हूँ। जैसे ही जब मैं नीचे आता हूँ तो यहाँ पे ऑप्शन आता है सेट कलर, यानी कि दोस्तों हम हमारे ये जो QR कोड है इसके कलर सेट कर सकते हैं। कलर्स को जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझसे तीन ऑप्शंस आ रहे हैं, सिंगल कलर, कलर ग्रेडियंट या कस्टम आई कलर, जो भी आपको इसमें दें। तो आप चाहें तो इसमें से अलग-अलग कलर चूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे रेड, ब्लू जैसा कलर देना चाहूँ, यहाँ पे इस स्पेक्ट्रम में कोई भी कलर चूज़ कर सकता हूँ। ठीक इसी के साथ में यदि मुझे लगता है मुझे मल्टीपल कलर इसमें देने हैं तो मैं यहाँ पर इस टाइप के कलर्स इसमें चूज़ कर सकता हूँ। और ये होने के बाद में थोड़ा सा ये टाइम लेगा, लेकिन आप इसमें या इसका प्रीव्यू यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा कि आपका QR कोड कैसा दिखेगा। थोड़ा सा ये टाइम लेगा और यहाँ पर ये इस तरीके से आप देख सकते हैं। देखिए बड़ा खूबसूरत लग रहा है यहाँ पर। और जितना अच्छा आप अपने कस्टमर्स को QR कोड बना के देंगे आपकी प्राइसिंग उतनी ही अच्छी होगी। तो कोशिश करिए बढ़िया से बढ़िया QR कोड आप बनाएं। तो एक प्रीव्यू यहाँ देखा हमने, तो ये जो कलर है कॉम्बिनेशन से ये QR कोड हमारा अब अच्छा खूबसूरत दिखने लग गया है। अब यदि ये तो हुआ मल्टीपलर कॉम्बिनेशन की बात। अब एक और ऑप्शन हमारे सामने आ रहा है, ऐड लोगो इमेज। बहुत सारे ऐसी कंपनीज हैं जो ये चाहती हैं कि आप उनका लोगो इस्तेमाल करें, आप उनका QR कोड अगर बना के दे रहे हैं तो वो बहुत से लोग कहते हैं कि यहाँ सेंटर में, साइड में हमारा लोगो यहाँ पर डिस्प्ले होना चाहिए। तो आप यहाँ पर लोगो भी लगा सकते हैं और उसके लिए एक्स्ट्रा चार्ज कर सकते हैं। तो यहाँ मैं ऐड लोगो इमेज पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद में यहाँ आ रहा है अपलोड इमेज, यानी कि आपके पास कंप्यूटर में या मोबाइल में आपके पास ये चीज़ ऑलरेडी होनी चाहिए। तो मैं अपलोड इमेज पे जाता हूँ और अपलोड इमेज में यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारे Knowledge Kingdom का ऑफिशियल लोगो है। मैं इसे सेट करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे मैंने अपलोड इमेज में किया और यहाँ पर हमारी इमेज अपलोड हो गई है। अब आपको लगता है कि नहीं, इसका जो बैकग्राउंड है मुझे इसमें हटाना है, तो आप यहाँ पे रिमूव बैकग्राउंड पे भी आप क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ मैं करता हूँ क्रिएट QR कोड। अब जैसे मैं क्रिएट QR कोड करता हूँ तो हमारा जो प्रीव्यू है वो यहाँ पर थोड़ी देर में डिस्प्ले हो जाएगा। थोड़ा सा टाइम लेता है और जो प्रीव्यू है किस टाइप से हमारा QR कोड दिखेगा वो यहाँ पे दिखना शुरू हो जाएगा। आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर जो बैकग्राउंड वो यहाँ से हट गया है और ये हमारा जो लोगो है वो यहाँ पर बीच में सेट हो गया है। और आपको लगता है कि ये बैकग्राउंड इस तरीके से नहीं चाहिए तो आप इस ऑप्शन को यहाँ पे चेकआउट भी कर सकते हैं, हटा भी सकते हैं। तो ये दो हमारे पास चीज़ें आ चुकी है।
अब कुछ ऑप्शंस नीचे यहाँ पर आ रहे हैं, आप देखिए इसमें है कस्टमाइज डिज़ाइन। आपको लगता है कि मुझे इसके डिज़ाइन को चेंज करना है, थोड़ा सा आप इस पर जब क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इस टाइप के आपको बहुत सारे ढेर सारे डिज़ाइन यहाँ पे देखने को मिलेगी, जिसमें से आप इसकी बॉडी शेप, आप किस टाइप का जो है इसके जो बॉडीज़ हैं उनका शेप किस टाइप का रखना चाहते हैं आप चूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ रखा ये वाला, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि जब प्रीव्यू यहाँ पे जनरेट होगा तो ये इसी प्रकार से चेंज हो जाएगा। तो आप इनमें से कोई भी मल्टीपल टाइप की जिसमें जो आपकी बॉडी शेप है आप उसे चेंज कर सकते हैं और उससे थोड़ा सा अट्रैक्टिव बन जाएगा। आप क्लाइंट को ये फैसिलिटी दे सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर ये आप देखिए ऊपर चेंज हो चुका है, हमने जो चुना ये QR कोड है। देखिए देखने में QR कोड जैसा लग नहीं रहा है, लेकिन इस ये आपकी वर्थ बढ़ाएगा। आप जब भी अपने क्लाइंट को बताएंगे कि मेरे पास इतनी इस, इस टाइप की फैसिलिटी, तो वो आपको इसको देखकर काफ़ी खुश होंगे और आप एक बहुत अच्छा वर्ल्ड क्लास काम कर सकते हैं। फिर इसमें है आई फ्रेम शेप। देखिए आई फ्रेम शेप ये होता है जो आप यहाँ देखते हैं, ये वाले जो चारों आप देख रहे हैं यहाँ पे स्क्वायर्स, ये इनके जो शेप्स हैं आप उनको चेंज कर सकते हैं। ये भी थोड़ा सा अट्रैक्टिव बन जाते हैं। मैंने यहाँ पे शेप अगर राउंड ले लिया है सर्कल जैसा, तो ये जो शेप है वो अपने आप सर्कल में चेंज हो जाएंगे। और यदि आपको इनमें से कोई और शेप पसंद आ रहा है तो इनमें से आप वो भी कोई शेप चूज़ कर सकते हैं और उसको अपनी पसंद के हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी मैंने यहाँ पे राउंड लिया, देखिए आप यहाँ पे ये राउंड हो चुके हैं। तो ये आपकी अपनी चॉइस है कि आप इस चीज़ को कैसे सिलेक्ट करते हैं। आप इसके आई बॉल का जो शेप है उसको भी कर सकते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर जो चीज़ है QR कोड हमारा यहाँ पर बन चुका है। अब जब सारी चीज़ें आपकी आपके हिसाब से मुताबिक सेट हो जाए तो अब आपको लगता है कि नहीं मुझे फाइनली अब इस लोगों को ये जो QR कोड हमारा हमने बना दिया है इसे हमें डाउनलोड कर लेना चाहिए। तो आपके पास डाउनलोडिंग में चार ऑप्शन यहाँ पे अलग अलग मिलते हैं। देखिए डाउनलोड आप पीएनजी फॉर्मेट में करेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पे 1000 बाई 1000 पिक्सल का जो है एक स्टैंडर्ड इसमें क्वालिटी यहाँ पर आ रही है, तो आप इसमें इसको इसी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप चाहें तो पीडीएफ फॉर्मेट में भी कर सकते हैं, ईपीएस या एसवीजी फॉर्मेट है। यहाँ पर मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट डाउनलोड पीएनजी फॉर्मेट है ये वर्ल्ड वाइड चलता है, मोस्ट ऑफ लोग इसी फॉर्मेट में डिमांड करते हैं। तो मैं इसे इस ऑप्शन पे जाता हूँ और डाउनलोड पीएनजी पे कर लेता हूँ। जब मैं डाउनलोड पीएनजी करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसकी डाउनलोडिंग शुरू हो चुकी है। और डाउनलोडिंग एक बार पूरी होने के बाद में हम इसे खोल के देखते हैं कि हमारा QR कोड जो है आखिर किस प्रकार से बना है। यह हो चुका है। मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ और आप देख सकते हैं कि हमारा पास ये पूरा जो है पीएनजी इमेज के रूप में हमारे सामने ये आ चुका है। अब QR कोड तो हमारा बन गया, अब आखिर हम इसे सेल कहाँ करेंगे? दोस्तों इसके लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म हमारे सामने अवेलेबल है, that is Fiverr. Fiverr एक फ्रीलांसर वेबसाइट है, आप देख सकते हैं ये फीवर का एक ऑफिशियल पेज है जहां मैंने अपना पेज बना रखा है।
और यह एक ऐसी वैबसाइट है फीवर जिस पे आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हैं। मुश्किल से पाँच मिनट में आप बेसिक इन्फॉर्मेशन अपने ईमेल एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर के साथ में आप इस पर यहाँ पे रजिस्टर हो सकते हैं और इस वैबसाइट पर आपको सारे ऑर्डर्स मिलेंगे। बहुत जो भी आप काम करते हैं घर बैठ के आप करना चाहते हैं, फीवर वर्ल्ड वाइड एक बहुत मानी हुई trusted website है। इसका अकाउंट मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, आप इस पे आ जाएं। अब आपको बनाना है अपना ऑर्डर कि मैं आप क्या काम करते हैं और कैसे दिखाना चाहते हो। तो आपको यहाँ गिग्स, गिग्स का मतलब यहाँ पे होता है ऑर्डर्स, कि आप किस तरीके का आप ऑर्डर जनरेट करना चाहते हैं। तो आप यहाँ पे आ, इसमें आप आ जाइए। गिग्स पे आने के बाद में अब यहाँ आ रहा है क्रिएट अ न्यू गिग। यहाँ पे कुछ ऑलरेडी गिग्स बनी हुई है। मैं यहाँ पर क्रिएट अ न्यू गिग पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे क्रिएट अ न्यू गिग के बारे में बताता हूँ तो यहाँ पे मुझसे पूछा जा रहा है कि अब मुझे अपने प्रोडक्ट को यहाँ पे एडवर्टाइज करना है। हमें कोशिश करने की ज़्यादा बेहतर से बेहतर हम लैंग्वेज लिखें और अपने प्रोडक्ट के बारे में यहाँ पे बताएं। तो यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ I will लिखा हुआ है, तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो I will हमेशा यहाँ रहेगा। आप, आप टाइप कर सकते हैं कि आप क्या करने वाले हैं। तो मैंने लिखा, आपने लिख दिया कि I will design best quality Q R code for you. ठीक है, आपने ये लिखने, ये आपकी अपनी लैंग्वेज हो सकती है, मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको यहाँ पे लिखा है। अब आ रहा नेक्स्ट यहाँ पे कैटेगरी, सिलेक्ट अ कैटेगरी, आप किस टाइप की चीज़ चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए इनमें से बहुत सारी कैटेगरीज हैं, ग्राफिक एंड डिज़ाइन, इसमें बिजनेस कार्ड, लोगो डिज़ाइन, इनमें से अदर ऑप्शन को आप चूज़ कर लीजिए। और इसके अंदर भी आप सब कैटेगरी चूज़ कर सकते हैं किस टाइप की आप डिज़ाइन चाहते हैं। अगर आपको नहीं चूज़ करनी तो भी कोई ऐसा इशू नहीं है, आप अदर में आप ले लीजिए। इसके बाद में आप टैक्स लगा सकते हैं। आप टैक्स का मतलब होता है कि जिनसे जो आपके बायर्स हैं वो आप तक पहुंचेंगे। ऐसे ऐसे वर्ड आपको इसमें डालने हैं, चार पाँच आठ, जो आपके इसमें पांच टैग आप यहाँ देख सकते हैं कि लगा सकते हैं। पांच मैक्सिमम टैग्स हैं जो आपको लगा सकते हैं। मैंने यहाँ लिख दिया इसके अंदर QR code, ये पहला टैग बन चुका है। इसी के साथ में आप क्यू आर कोड्स और आप इसको एस लगाकर भी बता सकते हैं। तो बेसिकली हमारी जो डिज़ाइनिंग है, जो भी पर्सन है जो हमारे इस इसको सर्च कर रहा है प्रोडक्ट को, तो QR कोड या क्यू आर कोड से लिखेगा। तो हमने दो यहाँ पे टैग लगा लिए। अब मैं इसे सेव और कंटिन्यू करता हूँ। जैसे मैं सेव और कंटिन्यू करता हूँ तो हम सेकेंड ऑप्शन पे आ जाएंगे। देखिए चेंजेस यहाँ पे सेव हो चुके हैं और अब हमारे पास आ रहा है स्कोप एंड प्राइसिंग क्या, कि अब आप आपके जो प्रोडक्ट है, जो आपका QR कोड है, उसको आप किस किस तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बता रखा है बेसिक, ये चूँकि फ्री वर्जन है तो इसके अंदर यहाँ पे आपको सिर्फ बेसिक टाइप की प्राइसिंग ही आप कर सकते हैं। यदि आप एक्स्ट्रा पे करते हैं तो आप तीन तरह के पैकेज यहाँ पे बना सकते हैं, बेसिक, स्टैंडर्ड, प्रीमियम। पहले ये फ्री हुआ करता था, लेकिन अब इसे फीवर ने इसे सिर्फ बेसिक पैकेज दे दिया। ये काफ़ी है आपके लिए। आपका पैकेज का नाम लिख लीजिए इसके अंदर, मैंने यहाँ लिख दिया बेसिक QR code designs.
ठीक है, अब यहाँ पे आप लिख दीजिए आपकी जो भी आपका ऑफर है उसके बारे में आप यहाँ पे लिख सकते हैं। बेस्ट क्वालिटी QR codes मैंने यहाँ पे लिख दिया। डिलीवरी टाइम, आप इस QR code को बनाकर कितने टाइम में दे देंगे, आप यहाँ पे एक दिन दे सकते हैं। एक दिन में आराम से आप इसे बना के दे सकते हैं। जितना जल्दी आप देंगे आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी और आपके लिए ही अच्छा है। रिवीजन, यदि इसमें कोई करेक्शन हुआ, यदि आपके क्लाइंट को कोई इसमें परेशानी आई या उसको लगता है नहीं थोड़ा सा चेंज करो, तो आप कितनी बार उसको आप बदल के देंगे, मतलब आपने जो प्रोडक्ट दे दिया है उसे एक बार, उसमें कितनी बार चेंजेस करेंगे, तो आप उसमें आप चूज़ कर सकते हैं। ज़ीरो का मतलब एक भी बार नहीं, और कम से कम आपको एक या दो बार आपको, आपको जो ठीक लगता है आप कर सकते हैं। मैं एक बार ज़रूर रेकमेंड करूंगा ताकि इससे आपकी क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी। हर कोई चाहेगा कि उसको कम से कम एक मौका तो मिलना चाहिए। ठीक है, यदि आपकी कोई सोर्स फाइल है तो आप उसमें यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, नहीं है तो उसको आप छोड़ भी सकते हैं। तो यहाँ पर सोर्स फाइल आप लगा सकते हैं, आपके आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब आपकी प्राइसिंग, किस प्राइस पे आप बनाना चाहेंगे। अब हमने यहाँ पे दस डॉलर कर दिया कि एक बार QR कोड बनाने के लिए हम दस डॉलर चार्ज करेंगे। ये भी काफ़ी अच्छा खासा अमाउंट होता है दोस्तों, ये करीब सात सौ के आसपास अमाउंट होगा और हमने इसे इसको इस टाइप से कर लिया है। नेक्स्ट हम आते हैं, यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा सर्विसेज हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इन्हें ऐड करें, ये ऑप्शनल हैं, आप इसे छोड़ कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे आ रहा है शिपिंग, चूँकि हमारी सारी सर्विसेज internet के थ्रू होगी, ईमेल के थ्रू हम भेजेंगे, तो यहाँ पर आपको ये सब ऑप्शन को चूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं सेव और कंटिन्यू करता हूँ तो ये नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास आ जाएगा। यह आएगा डिस्क्रिप्शन एंड एफ ए क्यूज़। आपके पास जो भी आपकी डील है इसके बारे में आपको यहाँ पे कम से कम 120 शब्द लिखने हैं और 120 शब्द आप कुछ भी आप कर सकते हैं। आप यहाँ पे लिख दीजिए, जिसे मैं आपको लिख के बता देता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ पे कुछ लाइंस लिख दी है और ये लाइंस आपके हिसाब से कुछ भी हो सकती है, आपको जो ठीक लगता है आप उसमें से कुछ आप कर सकते हैं। ये आपकी जो गिग है, जो आपका आपका प्रोडक्ट है, उसको अच्छे से एक्सप्लेन करने वाली लाइंस होनी चाहिए जो ग्राहक को अट्रैक्ट करे। तो अभी हम यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे 169 कैरेक्टर हो चुके हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ 120 कैरेक्टर ही चाहिए, मैंने यहाँ पे ज़्यादा लिख दिए हैं, कोई इशू नहीं है। और इसके बाद हम सेव एंड कंटिन्यू करते हैं और सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद में अब हमारे पास यहाँ पे आ जाती है रिक्वायरमेंट्स। आपको ग्राहक से क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी कि जो आप उसका QR कोड बना सके। तो नेचुरली जब हम यहाँ पे करते हैं तो कुछ ऐड क्वेश्चंस है, आपको क्या-क्या चीज़ें ज़रूरत पड़ेगी आपको, तो यहाँ पे आप कुछ कर सकते हैं। जैसे यहाँ लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं request necessary details such as dimensions, brand guidelines, guidelines and more. तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं यू आर एल एड्रेस।
आप इस तरीके से आप इसको ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पे आप बता सकते हैं get it in form of free text. आप देखिए किस तरीके से आप क्या चाहते हैं रिक्वायर्ड, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीपल जो चॉइस हैं, आप इसमें बता रहे हैं free text, multiple choice, attachment, तो यहाँ पे ये सब चीज़ें आती है। तो ये है रिक्वायरमेंट आपकी। दोस्तों आप जैसा कि देख सकते हैं कि यहाँ पे जो भी हमारे रिक्वायरमेंट है हम यहाँ पे इसमें मेंशन कर सकते हैं, जैसे कि यू आर एल एड्रेस हमें की ज़रूरत पड़ती है, हमें यू आर एल एड्रेस की ज़रूरत पड़ेगी, हमारे पास एक वेबसाइट का या लिंक होना चाहिए, वेबसाइट लिंक हम यहाँ पे लिख देते हैं, और हमारे पास लोगो होना चाहिए उनका। तो कुछ रिक्वायरमेंट्स जो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दी है, और यहाँ पे फ्री टेक्स्ट की जगह साथ में दिया मल्टीपल चॉइस। ठीक है, हम यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं उसमें यहाँ पे अपन बना सकते हैं, get in form of multiple choice. तो बहुत सारे ऑप्शंस आप इसमें लिख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिख दिया लोगो, यहाँ पे नीचे मैंने लिख दिया यू आर एल एड्रेस। इस तरीके से मैंने यहाँ पर अपनी चॉइस लिख दी और इसे मैंने ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद में अब आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से एक चीज पूरी जो हमारी रिक्वायरमेंट है यहाँ पर चीज़ बन गई है। अब मैं इसे सेव और कंटिन्यू कर देता हूँ और अब यहाँ पर हम लोग यहाँ पे आ गए हैं गैलरी पर। अब आपने जो कुछ भी काम किया है, आपने अगर कोई पहले कोई QR कोड बनाए हैं तो आप उसको यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। मैं यहाँ ब्राउज़ करता हूँ, आपको याद होगा दोस्तों हमने अभी अभी एक QR कोड बनाया था, तो मैं डाउनलोड्स में जाता हूँ और आप यहाँ देख सकते हैं मैं इसे चूज़ कर लेता हूँ और इसे यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ। तो अब ये जो QR कोड है हमारी प्रोफाइल पर डिस्प्ले होगा और इसके साथ ही हम इसको अच्छे से यहाँ पे एडवर्टाइज कर पाएंगे कि हमने ये QR कोड बनाया है। इसके बाद में गिग वीडियो यदि आपके पास कोई है तो आप यहाँ लगा सकते हैं, कोई पीडीएफ फॉर्मेट में यदि आपके पास कोई और चीज़ है तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। ये आपका अपना हुनर है, अपना स्किल है कि आप अपने QR कोड को कैसे एडवर्टाइज करते हैं। आज की टर्म्स कंडीशन को मैं यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेता हूँ और सेव एंड कंटिन्यू कर लेता हूँ। जब मैं इस ऑप्शन को सेव और कंटिन्यू करता हूँ तो यहाँ लिखा आ गया है you are almost there, complete the following requirement to start selling. देखिए छोटी सी चीज़ें यहाँ पे इसमें आ रही है। Are you a U S person, मैंने बताया नो, हम इंडिया से हैं, मैंने यहाँ से इसे नो कर दिया है और इसे सेव कर दिया है। देखिए यहाँ पे लिखा आ रहा है यू आर डन, और इसमें अब यहाँ पे अब आ रहा है no need to fill out form number W nine, जो यू एस सिटीजन है उनके लिए होता है। हम इसे यहाँ से स्किप कर देते हैं। अब ये आ जाता है पब्लिश गिग, हमारा जो एडवर्टीजमेंट है इसको हमें पब्लिश करना है। मैं इसे पब्लिश कर देता हूँ और करने के बाद में हमने इसे पब्लिश कर दिया है। अब ये चीज़ जो हमारे, हमारा जो एडवर्टीजमेंट है वो कहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है, तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं। आप इस ऑर्डर्स में जाएं और यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे इस वक्त गिग्स में हम लोग आ जाते हैं।
और यहाँ आप देख सकते हैं ये जो हमारी गिग है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है। यहाँ इस जगह पे आने के बाद अब आपके क्लाइंट्स को, आपके जो परचेजर हैं उनको किस प्रकार से ये दिखेगी, यहाँ पे हम इसे प्रीव्यू कर लेते हैं। जब आप प्रीव्यू करते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो एडवर्टीजमेंट है जो है वो हमारे इस टाइप से दिखेगा। कोई भी ग्राहक आपके यदि इस चीज़ को दिखता है क्लाइंट, तो आपके इस तरीके से इसका प्रीव्यू होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बेस्ट क्वालिटी QR codes, हमने यहाँ सात सौ पचहत्तर रुपये हमने यहाँ पे जो टेन डॉलर किया था वो यहाँ पर आज की इस वक्त जो करंट जो रेट चल रही है उस हिसाब से इसने अपने आप कन्वर्ट कर लिया है। और एक QR code बनाने का आपको सात सौ पचहत्तर रुपये मिलेंगे। तो ये हमारा एक पूरा ऐड यहाँ पर तैयार हो चुका है और इसी के साथ में आप पूरा चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी वैबसाइट है जहाँ पर आप इन चीज़ों को सेल कर सकते हैं और आप कमाई कर सकते हैं। अब ये पैसा जो भी होगा वो आपके पास आएगा कैसे, चलिए मैं ले चलता हूँ आपको अर्निंग पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑप्शन आ रहा है, अर्निंग्स पे चलते हैं। और अर्निंग पे आने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आ गया एक पूरा डैशबोर्ड, चूँकि अभी अभी हमने यहाँ पे अकाउंट बनाया है और उसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है विड्रॉ पेपल का। पेपल एक पूरा इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है जो कि हर कंट्री के बैंक से कनेक्टेड होता है। तो आपका जो अकाउंट चाहे वो सहकारी बैंक में हो, चाहे नेशनल नेशनलाइज बैंक में हो, किसी भी बैंक में आपका अकाउंट हो, आप पेपल अकाउंट से कनेक्ट कर सकते हैं और उसके थ्रू आप इसमें पैसा ले सकते हैं। बड़ा ही आसान है। आप गूगल पे किसी भी आप देखिए पेपल अकाउंट कैसे बनाना है, बड़ी आसानी से। इसके लिए सेपरेट वीडियो हमने बनाया हुआ है, आप उसको आप जाके चेक कर सकते हैं। पेपल अकाउंट से आप अपने बैंक अकाउंट को आप कनेक्ट कर लीजिए और इसके साथ ही जो भी अर्निंग आपके यहाँ पर इस फीवर के थ्रू होगी वो अर्निंग सीधे आपके बैंक अकाउंट में ही आपको ट्रांसफ़र कर दी जाएगी और उसका पूरा लेखा जोखा हिसाब किताब आपको यहाँ पर इस डैशबोर्ड पर देखने को मिलेगा। तो बड़ी आसानी से आप इंटरनेशनली इन QR codes को बना सकते हैं और बड़ी आसानी से सेल करके आप इनसे इससे पैसा कमा सकते हैं।
मैं आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा और यदि वीडियो आपको रियली पसंद आया है तो इस चैनल Knowledge Kingdom को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले और भी रोचक वीडियो के अपडेट्स समय-समय पर अपने मोबाइल पर मैसेज के रूप में मिलते रहें और आप इसी तरीके से हमसे जुड़े रहें। Thank you so much, thanks for watching this video, thank you.